नमस्कार दोस्तों, मैं kinjal choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। तो दोस्तों, google के deepmind laboratory ने artificial intellingence टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए एक ऐसी नाउ कास्टिंग टेक्नोलॉजी डेवलप की है जिसके द्वारा 89% एक्यूरेसी से हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं अगले दो घंटे में बारिश होगी या नहीं होगी। तो आज की इस क्लास में सबसे पहले तो हम जानेंगे AI सिस्टम काम कैसे करता है, training of artificial intelligence system क्या होता है तो वो जानेंगे। उसके बाद हम जानेंगे नाउ कास्टिंग टेक्नोलॉजी क्या है और उसके बाद जाहिर सी बात है ये google deepmind ने क्या बनाया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम kinjal choudhary है और आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, वहां पर फॉलो करें। तो आज से complete physical geography free special class में Unacademy प्लेटफॉर्म पर हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप उसमें जरूर जुड़ सकते हैं। जल्दी से जाए जाके एनरोल कर लें। तो न्यूज में क्या है? न्यूज में है google के लंदन में स्थित deepmind laboratory ने एक नाउ कास्टिंग टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किया है। तो नाउ कास्टिंग क्या है अभी बताएंगे। बेसिकली नाउ कास्टिंग हुआ दोस्तों जब आप वेदर फोरकास्ट करें दो घंटे के अंतराल में, यानी बहुत कम टाइम पीरियड के लिए जब आप वेदर फोरकास्ट करें तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार उसको क्या कहेंगे? नाउ कास्टिंग। वो कौन सी फोरकास्टिंग है? Now casting. Now casting दोस्तों इकोनॉमी में भी ये टर्म इस्तेमाल किया जाता है, उसका डिफरेंट थोड़ा सा मीनिंग है, लेकिन जो मेन आप देखें लब्बो लुबाब यही है, नाउ कास्टिंग यही होती है। तो दोस्तों google के deepmind लैब ने artificial intellingence सिस्टम को यूज करके एक नाउ कास्टिंग टेक्नोलॉजी डेवलप किया है जिसके द्वारा अगले दो घंटे में बारिश होगी या नहीं होगी इसको बहुत हाई एक्यूरेसी से प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अब मुझे मालूम है आप लोग कमेंट में बताएंगे सर ये तो लगान में बाघा भी कर देता था, तो इसमें क्या बड़ी बात है? दोस्तों बड़ी बात यह है एक्यूरेसी। तो बाघा तो गलत हो जाता है लेकिन इसके गलत होने के चांसेस बहुत कम है। 89% ऑफ द टाइम ये सही होगा, अब तक के जो डेटा से हमें ऐसा लग रहा है, तो 89% ऑफ द टाइम में सही होता है, नंबर वन। नंबर टू, ये artificial intellingence को यूज कर रहा है, तो आप देखें तो AI टेक्नोलॉजी का अब एनवायरमेंटल साइंस के साथ मिलना शुरू हो रहा है और बेहतर वेदर प्रेडिक्शन मॉडल्स भी आने वाले दिनों में बनते हुए दिखेंगे। तो आइए सबसे पहले तो हम जान लेते हैं ये deepmind फोरकास्टिंग सिस्टम है क्या, जो कि deepmind के साइंटिस्ट ने डेवलप किया है। तो deepmind जो कि google की लैब है, तो वहां के साइंटिस्ट्स ने यूके के नेशनल मेट्रोलॉजी सर्विस जिसका नाम है मेट ऑफिस, उनके साथ पार्टनरशिप की और मिलके वहां के मेट्रोलॉजिस्ट और google के कंप्यूटर इंजीनियर्स, इन लोगों ने मिलके एक deepmind forecasting system develop किया जो कि नाउ कास्टिंग करती है और दो घंटे के अंतराल में बारिश होगी नहीं होगी इसको बहुत हाई एक्यूरेसी से बता देती है। तो दोस्तों यहां पे आप अगर देखें तो किसका इस्तेमाल हो रहा है? artificial intellingence. तो artificial intellingence कैसे काम करती है ये जानना बहुत जरूरी है।
तो दोस्तों AI टेक्नोलॉजी या फिर मशीन लर्निंग वो सेल्फ लर्निंग टेक्नोलॉजी होती है। जैसे आपके पास अगर मैं एक पियानो दे दूं और आपको एक कमरे में बस खाना दूं और पियानो बोलूं बस बजाओ, तो आप क्या करोगे? कुछ दिन कुछ भी बजा दोगे, धीरे धीरे सीखना शुरू करोगे, आपको सुर का ज्ञान आना शुरू हो जाएगा कि हाँ ये सा है, ये रे, ये ग, म, प, ध, इस तरह के तरीके से आप, आपको सुर की पहचान होगी। धीरे धीरे आप गाने बजाने शुरू करोगे और कुछ टाइम बाद कंपोज भी करने लगोगे। तो इसमें क्या किया आपने, हिट एंड ट्रायल से खुद सीखा। आपने पहले तो स्टार्टिंग में आपने सब कुछ सारे बटन दबा दिए, उसके बाद धीरे धीरे आप सीखने लगे हिट एंड ट्रायल से। तो कुछ उसी प्रकार से artificial intellingence सिस्टम भी सीखती है। तो सबसे पहले तो उसको डेटा सेट बना के दिया जाता है, बहुत बड़ा डेटा सेट होता है। मान लीजिए एक कंप्यूटर को मुझे सिखाना है कि आप कार इतने सारे फोटोज में दे दूं, car, motorcycle, train, cycle, bicycle, ये सारे फोटोज दे दूं और उसको मैं बोलूं तुम कार मुझे ढूंढ के बताओ, तो सबसे पहले तो वो डेटा जाएगा। उसके बाद क्या होगा, हर डेटा के साथ मैं उसको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट दे दूंगा। कार सेलेक्ट करेगा तो वन, बाकी कुछ करेगा तो जीरो। तो इस प्रकार से अब ये जितनी बार उस डेटा में कार चुनेगा उतनी बार उसको रिवॉर्ड मिलेगा, यानी कि वो कंप्यूटर सीखने लगेगा ओवर टाइम कि उसको क्या चुनना है। तो इस प्रकार से बहुत बड़ा डेटा दूंगा तो बार बार ट्रायल करता रहेगा। पहले तो रैंडमली कुछ भी फोटो चुनेगा, पर जब उसको रिवॉर्ड नहीं मिलेगी तो कार पे ही रिवॉर्ड मिलेगी, तो सीखने लगेगा कार के फीचर्स कैसे होते हैं और उसके बाद वो कार को पिक करना शुरू कर देगा। तो इस प्रकार से artificial intellingence सिस्टम में सबसे पहले डेटा सेट दिया जाता है, उसके बाद उस डेटा के आधार पर AI मॉडल को ट्रेन किया जाता है और ट्रेन के बाद फाइनली रिजल्ट एसेस करते हैं कि इस ट्रेनिंग से ये कितनी हाई एक्यूरेसी से जो डिजायर्ड गोल है वो अचीव कर रहा है या नहीं, कितनी हाई एक्यूरेसी से सौ फोटो में कितनी बार ये कार को चुन लेगा, तो वो क्या एक्यूरेसी है, तो वो एसेस हम कर सकते हैं। तो यहां पे भी मेट ऑफिस ने दोस्तों, जो कि यूके की नाउ कास्टिंग मॉडल्स जहां पे जो डेवलप किया गया, तो उसके लिए जनवरी 1 2016 से लेके दिसंबर 31 2019 तक हर पांच मिनट में जो वेदर के डेटा थे वो मशीन में फीड करते गए, वो सब जाके डेटा सेट था और उससे उसको धीरे धीरे सिखाया गया है। तो बहुत बड़ा डेटा सेट था इसके ट्रेनिंग के लिए। और उसके बाद फाइनली जो रिजल्ट है अगर वो हम असेस करें तो 89% ऑफ द केसेस में अब ये नाउ कास्टिंग मॉडल सही सही बारिश होगी या नहीं होगी 89% ऑफ द टाइम सही सही प्रेडिक्ट कर देता है। पर चैलेंजेस हैं अभी भी दोस्तों। ये जो हमारी मॉडल बनी है, इस मॉडल में अगर आप देखें तो heavy precipitation long lead time में एक दिन बाद दो दिन बाद होगी नहीं होगी नहीं बता पाता है। तो इस वक्त AI driven nowcasting model बस दो घंटे के लिए ही लिमिटेड है।
तो दोस्तों लेकिन साइंटिस्ट बहुत उम्मीद लेके रहे हैं, काफी होपफुल हैं। उनको लग रहा है कि ये जो मॉडल बना है आने वाले दिनों में नया डेटा, नया कोड जिसमें मशीन सीखेगा, मशीन लर्निंग की नई मॉडल डेवलप होती हुई दिख रही है। तो इस बात से वो बहुत एक्साइटेड है कि अब मशीन लर्निंग की एनवायरमेंटल साइंस के साथ इंटीग्रेशन होनी शुरू हो गई है। तो आने वाले दिनों में बहुत एबल वेदर फोरकास्टिंग मॉडल्स हमें मिलते हुए दिखेंगे। तो आने वाले दिनों में आप इस प्रकार से मशीन लर्निंग का इस्तेमाल बहुत ज्यादा देखने वाले हैं वेदर फोरकास्ट में। और सच बात तो यह है कि आप, मैं, हम सब डेली बेसिस पर न जाने कितने मशीन लर्निंग वाले AI सिस्टम से इंटरैक्ट करते हैं, हमें पता भी नहीं चलता। जब हमें न्यूज़ में एनालिटिक्स, कौन सी न्यूज़ हमें google न्यूज़ में मिल रही है तो उसमें भी आप यूज़ कर रहे हैं। वैसे ही आप अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से AI सिस्टम्स को इस्तेमाल कर रहे हैं लाइफ में, या फिर कौन सा बुक रिकमेंडेशन अमेजन में आ रहा है, या फिर कौन सी अगर आप सीरीज देख रहे हैं तो सीरीज की रिकमेंडेशन आ रही है, तो उसमें बहुत सारे मॉडल्स ऑलरेडी AI के रन हो रहे हैं। तो ऑलरेडी हमारे लाइफ में AI का इम्पैक्ट होना शुरू हो चुका है। तो वेदर फोरकास्ट कैसे दूर रहे। तो I hope दोस्तों आपको आज की क्लास लाभदायक सिद्ध हुई हो आपके लिए, आपको फायदेमंद लगी हो तो लाइक जरूर करें, PathFinder चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Unacademy जब भी आए use the code KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करते हैं तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलता, आपको मेरी मेंटरशिप मिलती है, हैंड होल्डिंग मिलेगी, जो आपको नोट्स जरूरत हो वो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional में मिलती है। Unacademy में दोस्तों इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Unacademy लर्नर्स आप देख सकते हैं all India rank 2, 9, 10, 13, 14, 16, 20, 169 plus Unacademy learners top 50 में हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत जबरदस्त प्लेटफॉर्म भी है हमारा, तो इसका फायदा भी आप उठा सकते हैं। लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म है एंड इसमें आप देख सकते हैं one to one personal coaching है, डाउट सॉल्विंग है, टेस्ट सीरीज की वैल्यूएशन है, डेली आंसर राइटिंग है, स्टडी बूस्टर सेशन है। प्लस में अगर आप देखें तो आपको लाइव क्लासेस मिलते हैं, वीकली टेस्ट मिलते हैं, स्टडी मटेरियल मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस होती है। इसके सिवा रेज हैंड फीचर है जिसमें आप हाथ उठा सकते हैं और वॉइस कम्युनिकेशन के थ्रू आपसे जो भी आपके मन में सवाल हैं वो आप एजुकेटर से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आइकनिक और प्लस दो प्रकार के कोर्सेज हैं। प्लस सब्सक्रिप्शन अगर हम देखें 6 साल की इसकी कीमत है छत्तीस हजार चार सौ पचास रुपए, 2 साल की कीमत है चौसठ हजार आठ सौ रुपए। तो use the code KC10 for my mentorship. Iconic subscription अगर आप देखें तो एक साल की कीमत है sixty seven thousand fifty rupees, दो साल की एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए, तीन साल की एक लाख अड़तीस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए यूजिंग the code KC10। तो आइकनिक में आपको वन टू वन कोच भी असाइन होंगे जो कि पर्सनल गाइडेंस भी देंगे, मेंटरशिप भी प्रोवाइड करते हैं। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन अगर आप लें तो दोस्तों एक साल की सब्सक्रिप्शन चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए है। दोस्तों जब आप KC10 code use करते हैं तो आप चाहे प्लस सब्सक्रिप्शन लें चाहे आइकनिक सब्सक्रिप्शन लें, आप बस कोड इस्तेमाल करें, मुझे संपर्क करें, आपको मेरी गाइडेंस मिलेगी।
छह अक्टूबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, वन ईयर बैचेस हैं, टू ईयर बैचेस हैं, बाईलिंगुअल बैचेस हैं, हिंदी बैचेस हैं। वैसे ही अठारह अक्टूबर से भी आंसर राइटिंग प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, quality enhancement and answer writing program, so that आप मेंस में बहुत जबरदस्त परफॉर्म कर सकें। तो बाईलिंगुअल बैचेस हैं, हिंदी बैचेस हैं, इंग्लिश बैचेस हैं, तीनों आपको देखने मिलेंगे। वीकेंड current affair simplified batch है, तो होलिस्टिक तरीके से current affairs कवर हो जा रही है। कुरुक्षेत्र से लेके डाउन टू अर्थ से लेके ईपीडब्ल्यू, हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, योजना, PIB, RSTV, all India radio, सब कुछ कवर हो रहा है। और लर्नर्स जर्नी भी हमने ऑलरेडी डिसाइड करके रखी है। सात महीने में आपको सबसे पहले हम प्रीलिम्स मेंस दोनों के लिए तैयार करेंगे, फिर नेक्स्ट टू मंथ्स प्रीलिम्स के पहले आपको बस और बस प्रीलिम्स ओरिएंटेड तैयारी करवाएंगे, और फाइनली मेंस के पहले तीन महीने आपको बस और बस mission AIR one mains batch में आपको एनरोल कर देंगे और आप एकदम मेंस के लिए रेडी हो जाएं। वैसे ही टू ईयर जर्नी भी हमने प्रिपेयर करके रखी है, तो इसका फायदा उठाएं। UPSC CSE geography combat भी है दोस्तों, तो आप इसका हिस्सा बन सकते हैं। Use the code KC10। And I hope दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. Thank you so much for joining. Have a great day and let's crack it.